दोस्तों मेरे पास एक एक एक्षन है और इसको सेलेक्ट करके जैसे ही मैं अपले के निशान पर क्लिक करूंगा तो हमारे आटोमेटिक पास्पोर्ट फोटो इस तरह से एफ और फॉर की सीट पे और फॉर्वाइटिक की सीट पे आटोमेटिक तयार हो जाएंगे आप देख स है इस एक्षन में पासवर्ट लगा है पासवर्ट वीडियो में दो बार अलग अलग दिखाया है दोनों को मिला कर पासवर्ट बनेगा तो वीडियो पूरा जरूर देखे फोटो सो में एक्षन को ओपन करना है या विंडो में जाके और यहां पे एक्षन पे क्लिक करेंग तो आप action इस परकार से show हो जाएगा और इसके बाद हमें action को photosome में load करना होता है आप video के description से जहां भी action को download करके save करोगे उसको यहां double tier की निशान पर click करके और load action पर click करेंगे यहां पर इस परकार से आपकी file open हो जाएगी और जहां action को save करोगे वहां उसको select करके और load पर click करेंगे हमारे सामने action यह पर आ जाएगा और इसके बाद हमें एक photo को open करना है जैसे हमारे पास यह photo है आपको भी अपने photosome में कोई भी अपनी photo open कर लेनी है और उसके color correction पहले कर लेने है color correction करने के लिए पहले light करेंगे photo को control M करके control M से यह curves open हो जाएगा और photo dark है तो light कर सकते है और light है तो dark कर सकते है इस तरह से और okay करेंगे अब photo में color करने के लिए control V करेंगे और color balance open हो जाएगा यहाँ से आप yellow tone को इस तरह से increase करेंगे और red tone है तो यहाँ से इस तरह से इस परकार से आप यहां पर अपने image के color correction करके और यहां पर ok करेंगे Ctrl L press करेंगे levels open हो जाएगा यहां image को contrast इस तरह से देंगे और image को यहां से blackness देंगे तो इस परकार से देंगे और फिर यहां पर ok पर click कर देंगे इसके बाद यहां फिल्टर पर जाके और यहां पर 9S पर जाके यहां JPG पर जाएंगे यहां समुतने से रखेंगे 10-20 जितना आप रखना चाहें और OK कर देंगे यह काम हमें एक्षन यूज करने से पहले कर लेना है अपनी इमेज पे और अगर आपकी इमेज इस तरह से है पीछे बैकराउंड तो आपको बैकराउंड चेंज करनी होगी पासपोर साइज फोटो के लिए तो उसके लिए आप पैन टूल सेलेक्ट करके या लैसो टूल भी स सकते है जो उन से टूल से आप ज्यादा काम करते हो उस टूल को सेलेक्ट करके और हमें इस परकार से फोटो के चार तरफ से पहले इसका पास त्यार करना है इस तरह से पैन टूल लेके और चारो तरफ से हमें इमेज गे इसका पास त्यार हो जाएगा यहां से इस तरह से औ और यहाँ पर लाके इसको बाहर की तरफ से लेके जाना pen tool को इस परकार से और यह इसका path तयार हो चुका है और selection बनाने के लिए keyboard से control interface करेंगे यह selection बन चुका है इसमें feather लगाएंगे image में select पर जाके feather पर जाएंगे image के नुश्वारा feather रखेंगे ok करेंगे और background में color देने के लिए यहाँ से background color पर जाएंगे mouse से click करेंगे और zone सा भी color आप रखना चाहिए वो color यहाँ पर select करेंगे और ok करेंगे keyboard से delete button press करेंगे तो हमारी background इस परकार से change हो जाएगी control D से deselect कर देंगे D सेलेक्ट करने के बाद या action में आके या पर action में आके जो यह जो arrow का निसान इस पर click करेंगे और नीचे करेंगे थोड़ा नीचे यह नाम आएगा A4 and 46 से इसको select करेंगे और फिर से arrow के button पर click करेंगे और नीचे करेंगे तो पूरा action open हो जाएगा हमें इसको select करके आपको एक चीज का द्यान रखना है जैसे मैं इसको select करता हूँ और यहाँ play पर click करूँगा तो हमारे photo इस तरह से तयार होंगे आप देखेंगे याप जो selection है वो कहीं का भी बन सकता है अगर हम direct यहाँ पर play पर click करेंगे तो selection कहीं से भी बन सकता है इमेज में तो हमें इसको ऐसे नहीं करना है इसको कट कर देता हूं एक बर हमें इसके लिए करना क्या है आप यहां पर देखेंगे जैसी यह एक्शन है और यहां पर यह खाली डिब्बे है तो हमें करना क्या है सबसे पहले जो यहां पर खाली डिब्बे है सबसे पहले क्रॉ जैसे ये हो तो इनको हटा देना है शिर्फ हमें उपर के ये चाहिए और इसके बाद हमें कोई भी डिबाग इस तरह से चेक ना हो आप देख ले और हमें इसके बाद यहां सेलेक्ट करके पोर एंड पोर सिसको या पले के निसान पर क्लिक करेंगे हमारे सामने ये crop को option आएगा पोटो को crop करेंगे इस परकार से जितना आप अपनी image को रखना चाहिए उतना select करेंगे keyboard के arrow button से उपर निचे दाइबाई करके और इस तरह से select करेंगे अब हमें यहापे कुछ नहीं करना है सिर्फ यहापे हमें enter press करना है हमारी A4 की सीट पे 30 फोटो और 4x6 की सीट पे 8 फोटो आटोमेटिक तयार हो जाएगी और यह साइज है 3.5 cm, 4.5 cm अब मैं जैसे ही इंटर पे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पे हमारे फोटो एक की क्लिक के दुआरा तयार हो चुके है आप देखेंगे यहाँ पे 4x6 की सीट पे 8 फोटो है और A4 की सीट पे 30 फोटो है आप इनका बहुत ही आसानी से प्रिंट आउट निकाल सकते है प्रिंट करने के लिए आपको कंट्रोल पी करना है इस तरह से आपका यह प्रिंट का ओप्शन ओपन हो जाएगा यहाँ पे scale it print size यहाँ पे इसको हमें scale to fit media यहाँ पे इसको check कर लेना है और यहाँ page set पे जाके यहाँ से हमें portrait या landscape जिसमें चाहेँ उसमें निकाल सकते है portrait पे select करेंगे ok करेंगे और इसके बाद हमें print पे जाके यहाँ से अपना printer select कर लेना जो भी printer आपके पास है और यहाँ से quantity आप एक रखना चाहते है page की दो तीन वो यहाँ से select करेंगे और फिर यहाँ पे और property पे जाके आपको यहाँ पे चेक कर लेना है एक बार portrait और यहाँ से आप page size देखेंगे कि size में आप page लेना चाहते है वो यहाँ पे जो आपका printer होगा जिस size page का उसमें सभी size इस तरह से show करेंगे paper size तो मेरा यह 4 by 6 का है तो यहाँ पे 4 by 6 से select है और आपको इसी तरह से और फिर यहाँ पे ok कर देना है और फिर यहाँ प्रेंटर और इसके बाद यहाँ प्रेंटर ओपन और इसके बाद यहाँ भी ok करना होता है ok करते ही अमारे प्रेंट निकलना सरू हो जाएंगे आपके पास दो भी प्रेंटर होगा उस प्रेंटर के द्वारा इसको में cut कर देता हूँ इस तरह से आम आपने passport photo तैयार कर सकते one click के साथ बहुत ही easy तरिक्के से उमीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी वीड इते नेक्स्ट वीडियो में नई टोपिक के साथ थैंक यू